तो अगर आप एक ऐसा पोर्टल खोज रहे हैं जिस पोर्टल में आपको कोई भी चार्ज ना लगे और उसमें आपको जो सर्विस मिले वो csc से ज़्यादा देखने को मिले, तो आज हम एक ऐसी ही पोर्टल लेके आए हुए हैं जिस पोर्टल में आपको csc से ज़्यादा सर्विस आपको देखने को मिलती है और ये आईडी आपको तुरंत बिल्कुल फ्री में आपको मिल जाती है। आप अभी के अभी रजिस्ट्रेशन करेंगे और बिल्कुल फ्री में आप रजिस्ट्रेशन भी आप इसका कर सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जितने भी काम है ना वो सब काम आपको यहाँ पे भी मिलने वाली है और चार्ज जो है वो बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्ज इसका नहीं लगने वाला है। अगर आप एक साइबर कैफ या डिजिटल कैफ खोलना चाहते हैं तो अगर आपके पास csc id नहीं है तो आप इस आईडी का यूज कर सकते हैं। देखिए अगर आपको आयुष्मान कार्ड बनाना हो गया, ठीक है, चाहे आपको गाड़ियों का इंश्योरेंस करना हो गया, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे tax, rail ticket booking, money transfer और यहाँ पे पानी की बिल और यहाँ पे बिजली bill, passport, voter I card, PAN card और भी बहुत सारे जो सर्विस है वो सभी सर्विस आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको यूसीएल का भी काम मिलेगा, कैसे मिलेगा ये भी आपको जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो का एक भी स्टेप आप मिस नहीं कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको गूगल पे चले आना है। आप अपने मोबाइल से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में आपको जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है सहज वसुधा केंद्र, ठीक है। सहज वसुधा केंद्र जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ पे फर्स्ट में ही welcome to Sahaj retail food, ठीक है। मतलब अगर आप रिटेल आईडी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे पहले ही आपको बहुत सारी सर्विसों के बारे में बता दिया गया है कि आपको क्या-क्या सर्विस मिलने वाली है। देखिए यहाँ पे सहज वसुधा केंद्र जो यहाँ पे खुला हुआ है, जो आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे बोर्ड भी लगा हुआ है जिसमें आप रेलवे टिकट बुकिंग और भी बहुत सारे काम जो है ये यहाँ पे सहज वसुधा केंद्र में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, ठीक है। इसमें आपको बैंक की भी पोर्टल मिल जाती है, बैंक का भी यूज कर सकते हैं, मिनी बैंक खोल सकते हैं, बहुत सारे बैंक भी इससे कनेक्ट है, ठीक है। उसके बाद और भी बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, एईपीएस का काम मिल जाता है, आधार से पेमेंट करने वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एजेंट आईडी में भी भारी छूट आपको मिलने वाली है। अगर आप railway ticket booking agent ID बना लेना चाहते हैं तो चौदह सौ निन्यानवे रुपए में आपको यहाँ पे मतलब एजेंट आईडी भी मिल जाएगी। यहाँ पे लिखा गया है कि आज ही पंजीकरण करें और लाभ उठाए, ठीक है। तो सहज मित्र अगर आप बनते हैं तो ये सभी सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और ऐसा ही नहीं कि यहाँ पे सिर्फ इतनी ही सर्विस आपको देखने को मिलती है, और भी बहुत सारे सर्विस देखने को मिल जाती है। जैसे कि आप नीचे आएंगे तो यहां पे देख सकते हैं कि आवर सर्विस में यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे ई गवर्नमेंट सर्विस में PAN card, इनकम टैक्स, उसके बाद इनकम टैक्स फिलिंग, उसके बाद यहां पे उमंग, एनआईसी यूपी और एमओ सभा केंद्र, ठीक है, ये भी आपको एमओ सभा केंद्र भी आपको यहां पे मिलती है, ठीक है। उसके बाद यहां पे बैंकिंग अगर पोर्टल पे आप देखेंगे, बैंकिंग सर्विस पे देखेंगे तो यहां पे एईपीएस का काम, माइक्रो एटीएम का काम, अकाउंट ओपनिंग भी कर सकते हैं, बैंक अकाउंट में ओपनिंग भी, बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं किसी भी कस्टमर का, ठीक है। और लोन की भी सर्विस मिलने वाली है, मतलब कि आप किसी भी कस्टमर को लोन भी प्रोवाइड करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बीबीपीएस का काम मिलने वाला है, जैसे कि पेमेंट में आप देखते होंगे कि बीबीपीएस का ही पेमेंट होता है, तो वो भी आपको यहाँ पे पेमेंट आपको कर सकते हैं, ठीक है। एलआईसी प्रीमियम जमा कर सकते हैं और यहाँ पे मोबाइल, डीटीएच रिचार्ज, ये सब काम आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी काम है ना, ये सभी काम अब आप कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से, ठीक है। आपको ज्यादा भी यहाँ पे टाइम नहीं लगने वाला है, आपको बहुत ही कम टाइम में आप इसके लिए अप्लाई करके आप ये आईडी ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद और भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे इंश्योरेंस का, जनरल इंश्योरेंस और टेलीमेडिसिन का यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद और भी बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि टूर एंड ट्रेवल, जिसमें ट्रेन टिकट बुकिंग कर सकते हैं। उसके बाद रेलवे टिकट बुकिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं, बस टिकट बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ पे ई लर्निंग की भी आपको यहाँ पे सुविधा मिलने वाली है, ठीक है। जैसे कि आपको पता होगा ई लर्निंग सुविधा में भी और मतलब ऑनलाइन जो कोर्स होते हैं, जैसे कि क्या कंप्यूटर का कोर्स हो गया, ई शिक्षा, N I E L I T और उसके बाद ई एल सर्विस और सरकारी परीक्षा, ठीक है। तो ये सभी ऑप्शन आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ये सब कुछ ऑप्शन अगर आपको यहाँ पे एक ही पोर्टल में अगर आपको देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे आपको इस पोर्टल को लेना चाहिए, इस आईडी को लेना चाहिए और भी बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलते रहते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको ऑप्शन की कमी है, बहुत सारे ऑप्शन है जो csc से ज्यादा ही आपको देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे भी आप देख सकते हैं कि सहज मित्र कितने लोग बने हैं और जैसे कि दो आ, मतलब यहाँ पे दो लाख इकसठ हजार से ज्यादा लोग सहज मित्र बन चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे तो परम मित्र भी बने हुए हैं, यहाँ पे 25 स्टेट में ये आईडी चालू है और भी बहुत सारे बैंक यहाँ पे जुड़े हुए हैं, बहुत सारी कंपनियां यहाँ पे जुड़ी हुई है, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब आपको रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस बताते हैं कि आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में ही एक रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। जो रजिस्ट्रेशन का आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन, नो रजिस्ट्रेशन और कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन और how to register, ठीक है। मतलब यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे डायरेक्ट आ जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों एक चीजें दी गई है जो आपको पढ़ना सबसे ज्यादा जरूरी है। यहां पे दोस्तों दिया गया है कि online payment option is available. जैसे कि आप csc के आईडी में देखते हैं कि ऑनलाइन पेमेंट ही मतलब होता है अवेलेबल, ठीक है। वहां पे किसी भी पोर्टल के लिए और किसी भी स्कीम के लिए आपको किसी को भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। Do not hand over cash to anybody, यहां पे दिया गया है कि किसी को भी पैसे देने की यहां पे जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको यहां पे क्या चाहिए, अगर आपको यहां पे चाहिए कि नहीं हमें यहां पे लेना है मतलब रेल टिकट बुकिंग की आईडी, ठीक है, तो यहां पे सिर्फ आपको रेल टिकट बुकिंग का ही पेमेंट करना पड़ेगा, जो आप यहां पे देख सकते हैं, आपके सामने यहां पे दिखाते हैं, ठीक है। यहां पे देख सकते हैं कि आईआरसीटीसी एजेंट बनने के लिए चौदह सौ निन्यानवे रुपए आपको यहाँ पे लगता है, ठीक है। तो लगभग आपको csc में भी आपको एक हजार की चार्ज लग जाती है, लेकिन csc id लेंगे तो वहां पे आपको टीसी का एग्जाम भी देना पड़ता है और वहां पे csc में आपको ज्यादा टाइम भी लगता है, आपको csc id छह महीने एक साल भी लग जाते हैं, तो आपको csc id में टाइम लगती है, यहाँ पे आपको ज्यादा टाइम नहीं लगती है। कैसे नहीं लगती है मैं बताऊंगा, ठीक है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको ट्रेवल सर्विस ही चाहिए, सिर्फ आपको rail ticket booking, bus ticket booking और यहाँ पे आपको होटल बुकिंग ये सब करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ आप सिंगल एक यही ले सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे आप आसपास में देखते होंगे कि सिर्फ रेल टिकट बुकिंग ही करते हैं, तो उनको रेल टिकट बुकिंग का ही आईडी चाहिए, तो यहाँ पे ही क्लिक करेंगे वो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको रेल टिकट बुकिंग की भी आईडी चाहिए, ठीक है। अगर आपने Jan Seva Kendra खोला है तो आपको बैंकिंग की भी आईडी चाहिए, आपको एपीएस का भी आईडी चाहिए, ठीक है। तो यहां पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहां पे डिफॉल्ट सर्विस है जो टेक्स्ट टू विन, ठीक है, इंश्योरेंस का काम, उसके बाद यहाँ पे बिजली बिल और रिचार्ज का यहाँ पे काम, ई लर्निंग का काम, सहज बाजार का काम, ठीक है, और भी बहुत सारे काम आपको मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी में आपको सहज ही सेलेक्ट रखना है। परम मित्र आपको, अगर आप परम मित्र बनना चाहते हैं तो परम मित्र पे क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पे सहज पे क्लिक किया, एरिया पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे गांव के क्षेत्र से हैं तो यहाँ पे रूरल पे क्लिक करेंगे, अगर आप शहर से आते हैं तो अर्बन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारी चीजें दी गई है जो एक डिस्ट्रीब्यूटर और इंप्लॉयमेंट के लिए है, लेकिन हम यहाँ पे नहीं है तो यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप एक इंडिविजुअल पर्सन है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और नीचे आप यहाँ पे आएंगे, ठीक है, नीचे आएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे फोन नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे आपको देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले फोन नंबर और ईमेल आईडी जब आप यहाँ पे देंगे, ठीक है, तो यहाँ पे वेरीफाई उसको कर लेनी है। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर आपको अगर ऑप्शनल है तो ठीक है, नहीं तो इससे ही काम चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है, ठीक है। नीचे में आपको यहाँ पे दे रहा है योर नेम एंड डिटेल्स, आपको यहाँ पे सबसे पहले PAN card यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है। आप अपना यहाँ पे PAN card लगाएंगे, अपलोड करेंगे। PAN card का फ्रंट कॉपी ही अपलोड होता है, आपको शायद पता होगा, तो PAN card का फ्रंट कॉपी ही अपलोड यहाँ पे होता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे PAN card का जो आपका नंबर है वो आप यहाँ पे नंबर डाल देंगे, ठीक है।
और इसके बाद यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले मिस्टर एंड मिसेज यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले डालना होगा नाम, उसके बाद यहाँ पे आपका मतलब पापा का नाम, जो आपके पापा का नाम है वो आपको यहाँ पे डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी होगी। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पे जो आपका जेंडर है वो जेंडर आपको डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपकी मैरिड है या अनमैरिड है वो आपको डालना होगा। तो ये चीजें आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी में इंडियन ही रहेगा। सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है अपने दुकान का और अपने घर का, ठीक है। तो ये जो भी एड्रेस है वो एड्रेस आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। और एड्रेस देने के बाद आपको रिवेन्यू रिव्यू कर लेंगे कि हाँ जो भी मैंने डाला है वो सही है या नहीं है, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे एक बार चेक कर लीजिएगा और उसके बाद आप इसका रजिस्ट्रेशन जो है वो कंफर्म यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश किया कि अगर आप यहाँ पे एक आईडी लेना चाहते हैं तो जो जिसमें आपको csc से ज़्यादा सर्विस देखने को मिले तो वो आईडी आपके सामने यहाँ पे मैंने बता दिया है कि कैसे आप अप्लाई करेंगे। और आपको जल्दी अगर ये आईडी चाहिए तो आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे कंटेक्ट अस में, और यहाँ पे जैसे ही कंटेक्ट अस पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कंटेक्ट अस में यहाँ पे दिया भी गया है आपके जो मतलब यहाँ पे है मिस कॉल या कॉल, जिससे आप कॉल करके और आईडी अप्रूवल के लिए भी बात कर सकते हैं कि आपकी आईडी अप्रूवल हुई या नहीं, आपने अप्लाई किया है और आपकी आईडी अप्रूवल हुई या नहीं, ये सब कुछ आप जानकारी यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे कस्टमर केयर का आपको यहाँ पे नंबर भी मिल जाता है। कस्टमर केयर में जैसे कि आपके हर एक मतलब जो भी आपका ये होगा उसका यहाँ पे हेल्प भी किया जाता है, तो डायरेक्ट आप यहाँ से बात कर सकते हैं। तो चलिए यही बताना था इस वीडियो में, और आपको किसी को भी पैसे देने की जरूरत नहीं है, आपने यहाँ पे देख लिया है, ठीक है। आपको यहाँ पे पहले ही बता दिया गया है कि ऑनलाइन पेमेंट अवेलेबल है और जो पोर्टल में ही है, देख सकते हैं पोर्टल में ही है। स्कीम सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि हमें यहाँ पे railway ticket booking का ही चाहिए तो ये एक स्कीम सेलेक्ट करेंगे और इसी का हम पेमेंट करेंगे, इसका अलावा किसी और का पेमेंट नहीं करेंगे और किसी को भी पेमेंट देने की जरूरत नहीं है। कोई अगर पेमेंट मांगता है तो ना दे, ठीक है। तो चलिए यही बताता इस वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कॉमेंट में जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।